अंच कि अधैन का पूल सब्था कर अब्सकाल था hallo तो नमस्कार आज के इस वीडियो के अंदर आप सभी लोगों का सागत एइं डीपावली एए तो ऋससभी लोगों को पहली बात तो दिपावली के हार्दिक धुलक्षुपताम में भीकिने दिपावली के अंदर हम इस फे क्या है असली धन एक यह है असली धन नौलेज है आपकी डहुनाज ही असली धन है क्योंकि देखे इंसान अपने नौलेज की हिसाब से पैसे अक्रो आता है धील्कh for example जैसे कि एक बीकारी है बीकारी एक इंसान उसकी इक लुपर कमाने की उनने है उसके पास है तो एक लुपर का इसको करता है एक लुपर कमाता है दिखेो उसके पास चाहिए 000 पैसे कमाते है जोब वह उसके जाने है 15,000 तो तो उसके knowledge का यूज़ करकर वो उतना पैसे कमाता है, उसके पास क्या knowledge है? एक machine को चलाना, एक skill है, एक machine को चलाना, एक laptop को चलाना, एक computer को चलाना, 8-10 गंटा काम करता है, उतना पैसे कमा लेते हैं, उसमें एक छोटा business person होता है, उसके पास knowledge है, एक दुकान को, एक shop को handle करना कैसे, यह knowledge है, इसलिए मैंने का 60-70,000 रुपे कमाता है, और जो इनसान लाखों रुपे कमाता है, जो इनसान करोड रुपे कमाता है, उसके पास करोड रुपे कमानी की knowledge है, एक बड़ी company को handle करनी की knowledge है, team को lead करनी की knowledge है, team को handle करनी की knowledge है, इसलिए वो लाग को पॉर्ड रुपे कमा रहे हैं, दीखें, पैसा इंसान के पास आता है, हर एक इंसान के पास पैसा आ सकता है, लेकिन उसके लायक, उसके काबिल बनना बहुत ज़रु है, मतलब काबिल बनना इसका मतलब का है, उतनी knowledge उसे इंसान के पास होनी बहुत ज़रु होगी, दीखें, एक बिकारी और एक करोड़ोपती इंसान, दोनों के तर ज्यादा difference नहीं होता, उसके पास ही दो आखे होती है, उसके पास दोकान होते है, वही एक बिकारी के पास होते है, वही एक इसके पास भी 24 कंटा है, लेकिन difference एक ही चीज़ का है, इसने क्या किया है, मैनद करकर knowledge को इकटा किया है, और knowledge का यूज़ करकर पैसे कमार है, इसने कम knowledge इकटा किया है, इसले कम पैसे कमार है, तो इस दिखावली मैं आपको यही suggestion देना चाहूँगा, कि अपने knowledge की धन को ब होगा, और इसी धन के साथ आप खुश्याल जिंदी की शिरुवात करोगे, तो धन्यवाद, थैंक्यू सो मच आल,